maithilpratibha channel में आप सभी को स्वागत है। आज मैं फलहार में बनाऊंगी साबूदाना। तो साबूदाना बनाने के लिए मैंने साबूदाना को 4 घंटा पहले फूलने के लिए रख दिया था। अब ये अच्छा से फूल गया है। अब फिर मैं यहाँ पे ले लिया है आलू उबालने के लिए। तो आलू को पहले साफ पानी में धो करके कुकर में डाल दिया है। अब इसमें एक गिलास पानी डाल करके अब मैं इसे ढक्कन बंद कर ले रही हूँ। फिर गैस पे रख दूंगी उबालने के लिए। जब तक ये उबल रहा है तब तक मैं यहाँ 2 टमाटर, 4 हरी मिर्च, नींबू, कढ़ी पत्ता और ये मूंगफली ले लिया है। तो मैं पहले टमाटर और हरी मिर्च को काट लूँगी। तो इसे काट लिया। अब मैं चलती हूँ गैस के पास। गैस पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। अब ये कढ़ाई गर्म हो गया है तो मैं इसमें डाल दूँगी रिफाइन तेल। तेल डालने के बाद ये तेल गर्म हो गया है तो मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। जीरा चटकने लगी है तो फिर इसमें मूंगफली डाल करके मैं छोलनी चला करके इसे भून लूँगी मूंगफली को पहले। फिर मूंगफली चटकने लगी है तो अब मैं इसमें हरी मिर्च जो काट के ली थी वो इसी में डाल ले रही हूँ। और ये कढ़ी पत्ता इसे भी मैं भून करके अब जो मैं आलू उबालने के लिए रखी थी उसे छील के काट के रख लिया है। अब मैं उस आलू को इसी में डाल दूँगी और इसे 4 से 5 मिनट तक भूनूंगी। आलू जितना अच्छा से भूनेंगे उतना इसका टेस्ट अच्छा बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा, बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। हमारे घर में वैसे भी अभी तो मैं फलहार के लिए बना रही हूँ, वैसे भी नाश्ता के लिए बनता है, हेल्दी भी होता है ये। फिर ये आलू पक गया है तो अब मैं इस जो टमाटर काट के रखी थी वो भी इसी में डाल दिया है। अब टमाटर डाल करके मैं इसे मिला ले रही हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी सेंधा नमक, क्योंकि मैं ये फलहार के लिए बना रही हूँ, वैसे नाश्ता के लिए बनाती हूँ तो टाटा नमक डालती हूँ। तो अभी तो फिलहाल मैं ये फलहार के लिए बना रही हूँ। तो नमक डाल करके फिर मैं छोलनी से इसे अच्छे से चला लूँगी। अब ये चला दिया है, अब ये मिल गया है। फिर जो मैं साबूदाना फुला करके रखी थी वो साबूदाना को इसी में डाल दूँगी। साबूदाना डालने के बाद मैं इसे 5 मिनट तक भूनूंगी। 2-2 मिनट पे इसे पहले मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। मिलाने के बाद मैं एक थाली से इसे ढक दूंगी। गैस स्लो करके रखना है और इसे थाली से ढक दूंगी। इसे ढकने के बाद इसमें जो नमक है वो साबूदाना में भी अच्छा से सेट हो जाएगा। थाली से ढक दिया। अब इसे 2 मिनट के बाद फिर इसे ढक्कन निकाल करके फिर एक बार चला लूँगी और फिर इसे 2 मिनट के लिए ढक दूंगी। इसमें क्या हुआ, जितना भी इसमें मसाला मैं डाली थी वो साबूदाना में भी आ गया। देखिए ये देखने में इतना अच्छा है तो खाने में कितना अच्छा होगा। फिर जो मैं वो नींबू रखी थी वो नींबू को काट लिया है और उतना नींबू नहीं डालना है, बस 2 बूंद नींबू का रस इसमें डाल दिया है, इससे चटपटा बनता है। और फिर मैं इसे प्लेट में निकाल करके आपको दिखा दे रही हूँ।